सात किस्म के तल बताए जाते हैं धार्मिक कथाओं में। कहते हैं रावण चलता था तो पाताल तक धरती कांपती थी, उसके ऊपर हुआ करते थे अतल वितल सुतल तलातल महातल रसातल और फिर आता था पाताल। लेकिन भारतीय सड़कों का पाताल से संबंध आपको पता है? छह तल पार करके सीधे पाताल तक पहुंच सकते हैं आप, बशर्ते कोई भारी वाहन लेकर भारतीय सड़कों पर चल दीजिए। ऐसा ही एक वीडियो आया बिहार के पटना शहर के अगम कुआं शीतला माता मंदिर मार्ग से। एक कंटेनर का पिछला पहिया धंसा तो सड़क के गड्ढे में फंस गया। एग्जैक्टली तो नहीं है पता, लेकिन थोड़ा जोर और लगाया जाता तो पाताल तक पक्का पहुंच जाता। नेता दावे करते हैं कि सड़कों को मक्खन सा बना देंगे, लीजिए बन गई सड़क मक्खन जैसी। जैसे मक्खन में गर्म चम्मच धंस जाता है वैसे ही धंसने को आतुर था ये कंटेनर।
रोड के नाम पे ये लोग खाली मजाक कर ले देखिए खाली रोड।
हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है Social List. सबसे पहले करते हैं बात आज के शो में क्या है खास। dutch youtuber पर भारत में हमला, बौखला गए लोग। सांप को चबा चबा कर खा गया हिरण, देख के लोगों की बुद्धि चकरा गई। और सरकारी काम हुआ लेट तो जनता ने खुद कर दिया सड़क का उद्घाटन। और पिक ऑफ द डे में करेंगे बात, मां की याद में कारोबारी ने बना दिया ताजमहल। सबसे पहले करते हैं बात उस वीडियो की जिसने भारतीयों को मेहमान के तौर पर शर्म में डाल दिया। मामला जुड़ा है एक Dutch YouTuber blogger Pedro Mota से, जिनका यूट्यूब पर Madly Rover नाम से चैनल है। Attacked at the thieves market in India title से उन्होंने यूट्यूब पर एक वीडियो अपलोड किया। नजर आता है कि बेंगलुरु के Chickpet में थे, वहां संडे को लगने वाले चोर मार्केट में घूम रहे थे, जहां उनसे एक व्यक्ति ने बदतमीजी की, उनका हाथ पकड़ के खींचा और हमला किया। वीडियो में दिखता है कि वो सीधे से वीडियो बनाते हुए अपने रास्ते जा रहे थे। वहीं एक व्यक्ति जबरन उनकी ओर आया, वीडियो बनाते देख के गुस्सा हो गया। पेड्रो ने उन्हें नमस्कार किया तो बड़ी बदतमीजी से क्या नमस्कार कहते हुए मोबाइल को ये क्या है कहकर उन्हें धक्का देने लगा और छीना झपटी की कोशिश शुरू कर दी। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो गया और उस हमलावर का नाम Navab Hayath Sharif पता चला और गिरफ्तारी की खबर भी आई। स्ट्रीट ऑफेंस और न्यूसेंस की धारा लगी। फिर आई अरेस्ट हुए Navab Hayath Sharif की तस्वीर, जैसी हरकत थी इनकी, शरीफ तो कतई नहीं लग रहे थे। Twitter पर Pedro Mota का नाम भी ट्रेंड हुआ। लोगों ने उन पर हमलावर रहे दुकानदार के धर्म पर भी कई किस्म की बातें लिखी, हिंदू मुस्लिम सरीखी बातें यहाँ भी चली। एक यूजर ने लिखा कि दूसरा पक्ष, उसी वीडियो में व्लॉगर Pedro Mota कुछ हैप्पी फेसेस से मिले और उन्होंने जय श्री राम के साथ जवाब दिया। व्लॉगर ने आगे बताया कि कुछ बुरी चीज़ें जो पहले हुआ करती थी दुनिया में कहीं भी हो सकती हैं और ठीक ही तो है, ये नेशन के कोर को परिभाषित नहीं करता है। लोगों ने अपनी थ्योरियां दी, लिखा कि ऐसा लगता है कि उन्हें नमस्ते के साथ सभी का अभिवादन करने वाले व्लॉगर से आपत्ति थी, उस दुकानदार के लिए ऐसा लिखा गया।
पर दिन की जो सबसे भीषण वायरल चीज थी वो थी एक हिरण का सांप को खाना। अब तक तो वीडियो देख लिया होगा आपने, और ना देखा हो तो ऑब्वियसली देख के या सुन के चौंकना नहीं है। सांप ने हिरण को नहीं, हिरण ने सांप को खाया है और चबा चबा कर खाया है।
You eating a snake?
वीडियो कब का है, कहाँ का है, ये नहीं पता। अंदाजा है कि विदेश से आया है, लेकिन वीडियो देख के सवाल आए कि क्यों, कैसे। लोगों ने कहा जब लोग हिरण की गजली आंखों, हिरण की बनावट और चिकारे के बारे में कविताओं पर काम कर रहे होते हैं तब वो सांप खा रहे होते हैं। एक यूजर ने कहा अब तो मान लो प्रलय आने वाली है, घोर कलयुग शुरू हो गया है, पहली बार हिरण को मांस खाते देख रहा हूँ, वो भी सांप। एक यूजर ने लिखा कि हिरण ने घास खाना बंद कर दिया है और अब सांप खाने लगा है, यकीन ना हो तो वीडियो देख लीजिए। धार्मिक लोग अपनी राय बताते मिले कि हिरण सांप खाते हुए ये संकेत दे रहा है कि मनुष्य अपने धर्म के अनुकूल धर्म मार्ग से भटक चुका है, मनुष्य जीव जंतु पशुओं से प्राणियों से भेदभाव और दूर हो गया। एक समय था जब मनुष्य पशुओं से प्रेम रखते थे, समय का परिवर्तन है, आज गौ माता बिना चुने घरों में मिलती हैं। एक यूजर ने लिखा कि रामचंद्र कह गए सिया से ऐसा कलयुग आएगा, हंस चुगेगा दाना दुनका और हिरण सांप खाएगा। समझदार लोग कहते हैं कि हर सही काम का एक वक्त होता है और वो वक्त होता है अब, लेकिन सरकारी लोग कहते हैं कि जल्दी का काम तो शैतान का होता है। इस कहने कहने के चक्कर में करने वाले काम अधूरे रह जाते हैं, लेकिन कुछ काम पूरे होकर भी शुरू नहीं हो पाते, जैसे नोएडा को ग्रेटर नोएडा वेस्ट से जोड़ने वाला परथला सिग्नेचर ब्रिज जो बन तो गया है लेकिन जनता के लिए शुरू नहीं हुआ है। तो जब सड़क बंद हुई और जनता का काम रुका, जाम लगा, तो जनता ने खुद ही जबरिया रास्ता बना लिया और गाड़ियों की आवाजाही हो गई शुरू। अधिकारी बताते हैं कि कुछ फाइनल टचअप के काम बाकी हैं, इसलिए रास्ता नहीं खोल रहे हैं, महीने के अंत तक खुल जाता। वहीं सोशल मीडिया की जनता ये बता रही है कि इवेंट प्रेमी शासन प्रशासन उद्घाटन को इवेंट बनाने के चक्कर में रास्ता रोके बैठी है। खैर, एक ओर जनता ने रास्ता खोला, दूसरी ओर ट्रैफिक पुलिस ने फिर से रास्ता बंद कर दिया और सोशल मीडिया पर वीडियो जो है वो चल गया। बाकी जागरूक नागरिक के तौर पे हम यही कहेंगे कि जब तक प्रशासन नहीं खोलता है वेट कर लीजिए, मामला सड़क का है, अफसरों पर थोड़ा भरोसा रखिए, थोड़ी भी कमी रह गई तो बात जान पर बनाती है। इतना सह लिया तो थोड़ा सा और सह लीजिए। SocialList में अब बारी है पिक ऑफ द डे की, और पिक ऑफ द डे में आज दिखाते हैं सोशल मीडिया पर खूब चल रही दो तस्वीरें। प्रेमिका और पत्नी के लिए ताजमहल बनाने के किस्से आपने खूब सुने होंगे। कुछ लोगों ने ताजमहल की फर्स्ट और सेकंड कॉपी भी प्रेमिका की याद में बनवाई, लेकिन इस बार तमिलनाडु के एक कारोबारी ने अपनी मां की याद में ताजमहल बनवाया है। मामला तमिलनाडु के तिरुवरूर जिले का है। वहां अमरुद्दीन शेख दाऊद ने अपनी मां की याद में ताजमहल जैसे दिखने वाली एक बिल्डिंग बनवाई है। उनकी मां जिलानी बीवी की 2020 में मृत्यु हो गई थी। उनका कहना था कि उनकी मां एक आश्चर्य जैसी थी, इसलिए ताज ताजमहल उन्होंने बनवाना तय किया। 3 जून 2021 को ताजमहल बनना शुरू हुआ था आठ हज़ार स्क्वायर फुट में साढ़े पाँच करोड़ रुपए में दो साल के समय में ये बिल्डिंग बन गई। अमरुद्दीन का कहना है कि माँ उनके लिए पीछे पाँच छः करोड़ के आसपास पैसे छोड़ के गई थी, उनको ये पैसे नहीं चाहिए थे, इसलिए उन्होंने ये बिल्डिंग बनवा दी। बिल्डिंग के आसपास दो एकड़ ज़मीन भी है। ज़मीन और बिल्डिंग सब कुछ एक चैरिटेबल ट्रस्ट को दान कर दी गई है। उसी इमारत में नमाज पढ़ने की, नमाज अदा करने की जगह और मदरसा क्लासेज भी चल रही हैं और चल रही है नेकी और माँ के लिए किए गए इस काम की तस्वीरें। बाकी आज के SocialList में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए हम चलते हैं, टाटा।